मुझा नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखर्ना उम्योपेटिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज आपने जिस आइकन को क्लिक करके आप इस वीडियो पे आए हैं हम आपके उस सपने को पूरा करने का एक बहुत बड़ा अच्छा सा मंतर आपको देंगे साथियों हर व्यक्ति की ख्वाइश होती है इच्छा होती कि वहाँ चमके और आकरशण का केंदर बने और इसमें कोई बुराई नहीं है और इसके लिए न जाने हम क्या क्या करते हैं उस चमक को प्राप करने के लिए उस गोल्डेन शाइन को प्राप करने के लिए हम किसी भी हद तक जाते हैं हम बजार से शिमर्स लाते हैं हम बजार से गोल्डस लाते हैं हम बजार से सब कुछ लाते हैं पैसा खर्श करते हैं कीम्ति लेकिन उसको लगाने के दो दिन बाद हम अपने को वहीं पाते हैं जहां से चले थे वहाँ जो चेहरे पे golden shine चाहिए होती है वहाँ बहुत लोगों के नहीं आ पाती और उनमें वो आकरसर नहीं बन पाता कि उनमें self confidence आ पाए क्योंकि अगर आप में self confidence है तभी आप आगे की लड़ाई लड़ सकते हैं हम आपको बताएंगे ऐसा है जादूइन उसका जो आपको एक आपके चेहरे आपके शरीर पे golden shine लाएगा एक golden चमक लाएगा एक आपको समाज में आकरसर का केंदर बनाएगा अगर एक हजार लोगों की भी algorithm है तो एक हजार लोगों में आप एक हो के चमकेंगे आप मेंशूस करेंगे कि आप में आकरसर्थ पैदा हुआ है हम आपको बताएंगे वह golden light वो औरा अपने चेहरे पे कैसे लाएगे वो सूर्य की तेज अपने चेरे पे कैसे लाएं, सूर्य के प्रताप का वो रंग गोल्डेन लाइट कैसे चेरे पे लाएं निश्चित रूप से हम सब चाहते हैं ऐसा हो और मैं फिर कहूंगा इस चाहत की दोड़ में हम पैसा बरबात करते जाते हैं अपना लेकिन हमको कुछ नहीं मिलता है मैं आपको ये बात इसलिए बता रहा हूं साथियों कि अगर आप जरूरत नहीं समझोगे तो आप नुस्खे को नहीं करोगे आप क्रीमों में उल्जे रहोगे और आप पैसा बरबात करते रहोगे और वही रहोगे लेकिन अगर आप कुछ जो अपने घरेलों नुस्खे हैं उनको आप कर लोगे तो आप ज्यादा फाइदे में रहोगे आपका पैसा भी बचेगा और आपको फाइदा भी मिलेगा हम आपको बताते हैं आपके चेरे पे चमक लाने की एक गोल्डेन शाइन लाने की सूर्ज जैसा परताप लाने की सूर्ज जैसा तेज लाने की भीड में आकरसन का केंडर बने रहने की भीड में चमकने की बहुत कारगर नुस्खा बहुत चोटी सी बात है साथियों कोई बिशेज बात नहीं है आपको इसके लिए उस चमक को पाने के लिए उस शाइन को पाने के लिए चेरे पे उस गोल्डेन शाइन को चेरे पे पाने के लिए और अपने को आकरसन का केंडर बनाए रतने के लिए बहुत चोटा सा काम कर आपको एक बड़ा चम्मच ग्राम फ्लोर लेना है, ग्राम फ्लोर यानि बेसन, आपको एक बड़ा चम्मच बेसन लेना है, आपको एक उससे थोड़ा छोटा चम्मच मलाई लेनी है, मलाई यानि की क्रीम, और आपको चुटकी भार हल्दी लेनी है, हल्दी यानि टर्मरिक, ये ध्यान रहे साती हो जो तर्मरिक हल्दी आप लीजेगा वो गाठ वाली हल्दी को घर में पीसके वो हल्दी लीजेगा बजार वाली हल्दी रह लीजेगा तो आप बेशन यानि की ग्राम फ्लोर, मलाई यानि की क्रीम जो दूट में पढ़ती है उपर की जो सते में पढ़ती है एक चम्मच वहा एक चम्मच बेशन और एक चुटकी भर हल्ली हल्ली यानि टर्मरी इन तीनों चीजों को मिला के आपको मिक्स करके छोटी सी कटोरी में बेस्ट पना लेना है और उसको ! और उसको आपको अपने चेहरे पे 15 रगा लेना है । 15 बाद आप चेहरे को बस उसको मल लीजंगा उसको जरा पनुल पर पर. उसको आप यहीं ढरायबस ऐसे रो यहाँ पूरी तरह से आपका skin peel हो जाएगी आपके जित्ते dead cells हैं वहाँ खतम हो जाएगे skin के आपका जित्ता मैल है जित्ता dirt है आपके चेरे पे वहाँ खतम हो जाएगी चेरा पूरी तरह moisturize हो जाएगा और चेरे पे वहाँ golden shine आ जाएगा जिसके लिए आप इस video को click करके आइकन को click करके आप हमारे इस video पर आएगे आप ये नुस्का करिएगा साथियों यहाँ पौरानिक नुस्का है हम लोगों के आज शादी में मेहंदी हमारे Muslim भाईयों में मेहंदी Hindu भाईयों में जो है वहाँ हल्दी की रस्म होती है वहाँ सब इसी का होता है क्योंकि वह खास दिन के लिए एक हमारे बड़े बुजूर्गों ने वह रस्म के रूप में इस चीज को हल्दी और बेसन इन चीज़ों को स्थापित कर दिया है लेकिन अगर हम इसको रोज मर्रा में करेंगे आप देखेंगे एक महीने के अंदर या एक महीना तो मैं कहूं थोड़ा सा मैं जादा ही कह रहा हूँ पंदरा दिन के अंदर आपके चेरे पर वो सूर के पड़ताप की जो गोल्डें शाइन होती जो चमक होती है जिसको आप आज तक तलास रहे हो जिसको आप दूसरे को चेरे पर तलास दें वो आपके चेरे पर आ जाएगी आप इस नुस्के को करें हमें कमेंट पोर्शन में इसके बारे में आपको क्या फाइदा मिला या नहीं मिला दोनों बाते आप कमेंट पोर्शन में लिखें ताकि समाज क्याने लोग देख पाएं मन में सात्यों कोई क के तो आप यूट्यूब नोटिफेशन पैनल पे अपनी कोरी लिख सकते या फिर हमें वाट्साइब कर सकते हैं कोरी कोशिश करेंगे आपकी बात का संदोश जनक जवाब दे पाएं वीडियो साथ हो अगर आपको अच्छा लगा हो फाइदे मन लगा हो तो इसको लाइक और अपने चैनल को आपको आपने सस्क्राइब कराओ आन से सस्ट्राइब कराईएगा और बेल आइकन को क्लिक करके योही सबसे नया वीडियो सबसे बहले पराक्त करते रहिएगा आपका सात् intentar वक्त हमारे साथ कुझारने के लिए बहुत भाँ धन्यवाद यहां क्ली क्यां अपना चेरा चमकाने के लिए आप यहां बेशन, मलाई और हल्दी इनके मिक्षर का प्रियोग करें और स्वस्त रहें, खुछ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद। कि अप्राइब करें इनके मिक्षकी हां टुछ जै टुछाने लिएपकी हां, माम-का प्रिया व्ला है थैजिति गभ यहां। स्वस्त रहें, मैं मलाईब का हुछआ ! कर दो कर दो